This is Manish, welcome to SIR CLASSES. Subscribe करें SIR CLASSES को और प्रेस करें बेल आइकन को ताकि सही समय पर आपको video मिल सके। आज की इस video में मैं स्टार्ट करने जा रहा हूँ नेशनल पॉलिसी ऑफ एजुकेशन 1986 और इसी को प्रोग्राम ऑफ एक्शन 1992 कहा जाता है। तो ये video जो होते हैं शिक्षा जगत के लिए काफ़ी वरदान साबित हुआ था। राजीव गांधी के और प्रधानमंत्री के कार्यकाल में इसे बनाया गया था, ठीक है। ऐसे तो एन पी ई 1968 में बना था, लेकिन वो किसी पैसे की कमी से, क्राइसिस की वजह से 1986 में इसको इम्प्लीमेंट कर दिया गया था। तो इसमें हम पूरा कॉन्सेप्ट समझेंगे और इसमें पूरा आपको नोट्स दिया गया है, B.Ed और जितने भी exams है वो काफ़ी इसमें फुल फिल कॉन्सेप्ट आपको प्रोवाइड करने की कोशिश किया गया है। तो आप इस video को अंत तक देखना। और आज हम इस दौर से गुजर रहे हैं कि जहां पर बहुत सारे स्टूडेंट्स, बहुत सारे फ्रेंड्स ऐसे हैं जो फ्रस्ट्रेट हो रहे हैं कि एग्जाम कब होंगे, नहीं होंगे। तो आप सभी से यही रिक्वेस्ट है कि एग्जाम कब हो या नहीं हो उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, नॉलेज कभी जाया नहीं जाता। तो हम लोग सीखने के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़े, है ना। एग्जाम में तो पास होना ही है, साथ ही साथ हम लोग अगर teaching लाइन में आनी है तो हमें काफ़ी कुछ सभी प्रोग्राम के बारे में जानना बहुत ज़रूरी है। तो सीखने के पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ेंगे हम अपना लैंग्वेज, अपने लर्निंग को अगर ज़्यादा से ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करेंगे, है ना, तो वो ज़्यादा हमारे लिए फ़ायदेमंद होगा, ठीक है। तो इस video को स्टार्ट करते हैं। तो कैसे हो आप लोग? ठीक है, आई होप, आशा करते हैं कि आप लोग अच्छे होंगे, ठीक है। तो आज इस video बनाने से पहले आप लोगों से एक चीज़ कहना चाह रहा हूँ कि आज जिस दौर से हम लोग गुजर गुजर रहे हैं, पूरी दुनिया जिस दौर से गुजर रही है, वो काफ़ी अपने आप में एक काफ़ी कठिन दौर है, ठीक है। तो इसमें अपने संयम को बना कर रखना है, अपने चीज़ों को संभाल कर रखनी। चीज़ों का मतलब है ये सोशल डिस्टेंसिंग का मतलब ये नहीं होती है कि आप लोगों की भावनाओं से दूर हो जाए, अपने परिवारों से दूर हो जाए। आज हमारे सोसाइटी में बहुत सारे ऐसी घटनाएं घट रही है जिसके वजह से बहुत सारे चीज़ें सोचने पर मजबूर कर दिया गया है। तो हम चीज़ों को मतलब फालतू का सोशल गैदरिंग ना करें, आ, मार्केट में ना ऐसे बिना वजह के घूमें। जब ज़रूरत हो तो एक डोली डेली रूटीन के तहत आप किसी भी कार्य को कर सकते हैं। सोशल डिस्टेंसिंग कहने का मतलब ये नहीं कि आप अपने लोगों से ही दूर हो जाए, उनसे हीन भावना, उनमें अजीब से रिएक्ट करें चीज़ों को लेकर, तो ये सभी चीज़ें नहीं होनी चाहिए। और दूसरी चीज़ है कि सरकार के जो जितने भी गाइडलाइन है उसको हम लोग फॉलो करें मिलकर।
सरकार ने जो जारी कर रखी है कि बेवजह से हम, हम लोग बेवजह बिना काम के बाहर ना जाएं, तो ये सभी चीज़ों को फॉलो कर, क्योंकि अवेयर, अवेयरनेस ही सबसे बड़ी रोकथाम है इस वायरस, इस दौर से पार पारने का, ठीक है। तो इस वायरस को हम लोग को हराना है और फिर एक नई इंडिया का निर्माण करना है। तो इसी मैसेज के साथ हम video को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो आज की इस video में मैं बात करने जा रहा हूँ NPE 1986। ये अपने आप में काफ़ी, अ, शिक्षा के सुधार में एक बहुत बड़ी योजनाएं थी। इसी को 1992 में भी लाया गया था, जिसको प्रोग्राम ऑफ एक्शन के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। तो इसमें हम लोग जान लेते हैं कि इसका इंट्रोडक्शन पहले देख लेते हैं। तो एक, अ, डेमोक्रेटिक कंट्री में एक डेमोक्रेटाइजेशन ऑफ, अ, एजुकेशन होने की ज़रूरत है, ठीक है। हमें अचीव मतलब सभी बेस को अचीव करना है, जितने भी एजुकेशन के जितने भी सेक्टर्स होती है, हर एक स्टेज में, हर एक सेक्टर में सबको एजुकेशन प्रोवाइड करनी है, ठीक है। एक इनिशिएटिव प्रोग्राम था गवर्नमेंट का, ठीक है। तो ये राजीव गांधी के अध्यक्षता में, राजीव गांधी के कार्यकाल में क्या ये बनाया गया था, ठीक है। तो 1985 में जो बजट पास हुई थी उसके बाद ये चीज़ें किया, लेकिन ये जो अब फॉर्मेशन हो गई थी, अ, नेशनल पॉलिसी ऑफ एजुकेशन, अगर फॉर्मुलेटेड की बात करते हैं तो 1968 में ही ये बन गया था, ठीक है। लेकिन किसी पैसे की क्राइसिस के वजह से ये उस समय लागू नहीं हो पाया सही तरीके से। तो इसको, ये इसको मेनली बनाया गया था कि हर एक 5 साल में रिव्यू किया जाएगा, मतलब हर एक 5 साल में ये जांचा जाएगा कि हम लोगों ने कितना परसेंट चीज़ों को पाया, हमने जो ये प्रोग्राम लॉन्च किया वो कितना परसेंट पाया, क्या और ऐड करने की ज़रूरत है। हर एक 5 साल में इसकी, अ, विवेचना रिव्यू करनी थी, ठीक है। प्रोग्रेस जो वर्किंग होती है उसकी प्रोग्रेस को जांच करना था। जब ये 1986 में ये लागू हो गई थी आपका राजीव गांधी के कार्यकाल में, जो उस समय प्राइम मिनिस्टर थे, ठीक है। 1985 में बजट पास हुई और स्पेशल इसके लिए पैसे की, अ, जितने भी इसकी खर्च थी सभी चीजों पर विचार करके इसको 1986 में इंप्लीमेंट कर दिया गया था। उसके बाद, अ, 1992 में जो रिव्यू किया गया तो उसमें जैसे डिफेक्ट बहुत सारी चीजें रह जाती हैं, तो 1986 में बहुत सारी चीजें ऐसे रह गई थी जिसके वजह से 1992 में फिर राममूर्ति यानी आचार्य राममूर्ति की, की गट, उनकी अध्यक्षता में उनकी एक कमेटी बनाई गई नाइनटी मई 1990 में, ठीक है। तो उसमें क्या हुआ कि कुछ रिव्यू किया गया, ठीक है, इस चीज़ों को रिकमेंड किया गया और भी कुछ मॉडिफिकेशन किया गया। तो उसमें जो थे, जो उस समय central advisory board of education के जो, अ, हेड थे 1991 में जो, अ, इसको चेयर एन जनार्दन रेड्डी जो थे chief minister of Andhra Pradesh, इनको चेयरमैनशिप बनाया गया था 1991 में, जुलाई 1991 में central advisory board of education का कमेटी का इनको अध्यक्ष बनाया गया था। तो उन्होंने बहुत सारे इसमें क्या किया, मॉडिफिकेशन किया था, अपना रिपोर्ट सौंपा, राममूर्ति कमेटी को दिया, और ये सभी इनकी सौंपी हुई रिपोर्ट, फिर राममूर्ति के द्वारा संशोधन किया हुआ रिपोर्ट, सबको एक फाइनली फिर से इसमें एनपी रिव्यू जो था 1992 में पेश किया गया, और इसी को हम लोग क्या कहते हैं, नेशनल प्रोग्राम ऑफ एक्शन के नाम से जानते हैं। तो सबसे पहले हम लोग इस बात करते हैं, अगर कोई एग्जाम में आती है कि ये कब स्टार्ट किया, तो 90 जो आपका 68 में इसकी गठन हो गई थी, लेकिन पैसे के क्राइसिस की वजह से इसको 1986 में, मेनली इसको 1986 से जाना जाता है। अगर review modification programme of action की बात आता है तो 1992 होगा, ठीक है। और 1991 में जो आपका बता दे कैबे यानी central advisory board of education का जो अध्यक्ष बनाए गए थे वो आपके थे श्री एन जनार्दन रेड्डी, जो chief minister of Andhra Pradesh के थे, उनको बनाया गया था और इन्होंने बहुत सारे रिकमेंड किया था। तो ये सभी मिलकर 1992 जो पेश हुआ था एनपी, उस, उस कमेटी का जो अध्यक्ष थे राममूर्ति, राममूर्ति, ठीक है। तो अब चीजों को आगे बढ़ाते हुए इसका ऑब्जेक्टिव जान लेते हैं कि ऑब्जेक्टिव क्या था। इसका जो मेन ऑब्जेक्टिव था, चाहे 1986 हो या प्रोग्राम ऑफ एक्शन 1992 हो, इसमें एक ऐसी शिक्षा को स्टैब्लिश करनी थी कि जहां पर सभी स्टूडेंट को शिक्षा मिल सके, चाहे वो किसी भी कास्ट से हो, चाहे किसी भी धर्म से हो, चाहे किसी भी वर्ग से हो, चाहे किसी भी जाति से हो। तो इसमें बात कही गई थी सबको शिक्षा पाने का हक है। दूसरी बात कही गई थी क्वालिटी की बात, एजुकेशन की क्वालिटी की बात होनी चाहिए, यानी शिक्षा ऐसी होनी चाहिए कि क्वालिटी होनी चाहिए। दूसरी जो इसमें आ, काफी डिवाइडेड कर दिया गया था सेवरल एस्पेक्ट्स में, तो इसमें मेन ये एनपी मेन था, ओवरऑल यूनिवर्सल लेवल पर सबको शिक्षा मिलना चाहिए, और यूनिवर्सल लेवल पर जो यूनिवर्सल लेवल पर जो फोर सिक्स मेन जो इन, जो इस शिक्षा सबको मिलने का जो एज रखा गया था सिक्स टू फोर्टीन ही थी। लेकिन यहाँ पर बात कही गई थी कि जो access, universal access and enrolment की बात कही गई थी, रिटेंशन की बात कही गई थी चिल्ड्रेन जो फॉर सिक्स टू फोर्टीन वाले, तो वो उसमें क्या फ्री एंड कंपल्सरी, इसमें उच्च शिक्षा की भी बात कही गई थी। और यहाँ पर बोला गया था ज्यादा से ज्यादा लोगों, स्टूडेंट्स, विद्यार्थी इसमें शिक्षा पा सके, ज्यादा से ज्यादा वर्ग शिक्षित हो सके, ये सभी चीजों को लेकर ये प्रोग्राम को इंप्लीमेंट किया गया था और ये प्रोग्राम को चालू किया गया था। इसमें यह भी बात कही गई थी सेकेंडरी, ऐसे राजीव गांधी को कंप्यूटर लाने का इंडिया में श्रेय जाता है, तो इन्होंने एजुकेशन में भी क्या किया गया था कि effort to be made to provide computer literacy, computer literacy को भी इसमें क्या किया जाए, इंक्लूड किया जाए, और सेकेंडरी एजुकेशन को आ, मतलब बढ़ाया जाए, उसकी क्वालिटी गुणवत्ता को क्या किया जाए, इंप्रूव किया जाए, ठीक है। इसमें यह भी बात कही गई थी माइनॉरिटी हो चाहे माइनॉरिटी हो चाहे एजुकेशन जो वुमेन्स हो, गर्ल्स हो, उन सबको ध्यान में रखते हुए एस सी एस टी कार्ड से बिलोंग करने वाले जितने भी उनको विशेष प्रावधान दिया गया था। इसमें डिजेबल्ड पीपल्स को भी विशेष प्रावधान दिया जाए तो उन, उन लोगों के लिए एक ऐसी स्कूल की व्यवस्था करना था। मतलब कहा जाए तो टोटल ओवरऑल देखा जाए तो इसमें सभी वर्गों के लिए, सभी जाति के, सभी धर्म से रिलेटेड सब लोगों के लिए यहाँ पर व्यवस्था की गई थी। एजुकेशन, सबको एजुकेशन पाने का हक है, ऐसा बोलकर इस प्रोग्राम को लाया गया था। इसमें उनको, उनके जो इनका अधिकार है शिक्षा पाने का, उन्हें प्रोवाइड किया जाए, ऐसा इसमें बोला। इसमें जो ऑब्जेक्टिव जो था, इसमें और भी कि इसमें वोकेश-, वोकेशनलाइजेशन एजुकेशन को बढ़ावा दे, एडल्ट्री एजुकेशन को बढ़ावा दिया जाए, है ना, मेंटली और फिजिकल, फिजिकल चैलेंज जो पर्सन थे उन सभी को एजुकेटेड किया जाए, डी लिंकिंग डिग्री की व्यवस्था की जाए। और इसमें यह भी बताया गया था, जैसे बहुत सारे ऐसे बच्चे थे जो अपना मतलब काम करते हुए जब फाइनेंशियल प्रॉब्लम की वजह से वो काम करते थे तो वो शिक्षा लेना चाहते थे, लेकिन अपने परेशानी के वजह से वो शिक्षा नहीं ले पाते थे, जिसके वजह से उनकी एजुकेशन छूट जाती थी। तो उन लोगों के लिए डिस्टेंस एजुकेशन की व्यवस्था भी की गई। तो ये सभी चीजें बताया गया। ये काफी मतलब दूरदृष्टि वाली जो प्रोग्राम था और काफी डायनेमिक बोल सकते हैं ये था प्रोग्राम, ठीक है, एजुकेशन जगत का। अब इसको हम अलग-अलग रिकमेंडेशन जो हुआ 1992 पर ये प्रोग्राम ऑफ एक्शंस और इसको हम लोग बोल सकते हैं तो 1986 दोनों को हम लोग अगर चैप्टर वाइज धीरे-धीरे देखा जाए तो 24 चैप्टर में क्या कर देते हैं, हम इसे बांट देते हैं। पहला जो था चैप्टर 1 में early childhood care and education, इसमें बोला गया था कि जितने भी प्राइमरी लेवल, अर्ली लेवल जो चाइल्डहुड होते हैं, प्राइमरी लेवल के जो होते हैं, उसको स्ट्रेंथ बनानी है, उसे स्ट्रांग बनानी है और सबको कंपलसरी फ्री एजुकेशन प्रोवाइड करनी है। सब बच्चों को ये प्राइमरी एजुकेशन पा लेना जरूरी है, ऐसा बोला गया था। चैप्टर 2 में जो बात करते हैं elementary education, non formal education, operational black board, ये सभी चीजें आ जाती हैं। इसमें बोलते हैं एनपी बोला था कि मॉडिफाई पॉलिसी, एनपी चाहे मॉडिफाई पॉलिसी दोनों एलिमेंट्री एजुकेशन पर बल दिया। इसमें इनरोलमेंट, रिटेंशन जो था चिल्ड्रेन का, मतलब उनका नामांकन, उनको आ, आ, जो रोक कर रखना बच्चों को स्कूल में, ये सभी प्रोग्राम जो थी 6 से 14 साल के बच्चों को काफी मतलब इसमें बोला गया था, इस पर जोर दिया गया था कि बच्चे की रिटेंशन, इनरोलमेंट बढ़े। इसमें जितने भी scheduled tribes, scheduled caste, backward class और माइनॉरिटी जितने भी थे, उस पर जो उन पर बल दिया गया था कि उनके बच्चे नहीं आते थे पढ़ने तो उनको बोला, उनको पढ़ाया जाए, शिक्षित किया जाए ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ सके।
ऑपरेशन, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड तो 1987 में ही स्टार्ट हुआ था। इसमें आपका बता दें कि तेलंगाना जो था, आपको तेलंगाना से स्टार्ट हुआ था, ठीक है। तो इसमें जो था कि इसमें दो एक रूम होनी चाहिए, दो रूम होनी चाहिए और सभी मतलब कह सकते हैं कि ब्लैक बोर्ड होनी चाहिए, उसमें वो टॉय एंड गेम मटेरियल्स होनी चाहिए, ब्लैक बोर्ड होनी चाहिए, मैप होनी चाहिए, चार्ट होनी चाहिए, अदर लर्निंग मटेरियल्स होनी चाहिए। ये सभी फैसिलिटी ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड में था। और बात करते हैं मॉडर्न टेक्नोलॉजी टूल्स का यूज होनी चाहिए, है ना, जो हमारे इक्विपमेंट्स है वो सभी मॉडर्नाइज होनी चाहिए। ऑडियो विजुअल एड्स के थ्रू, रेडियो कैसेट के थ्रू जो नॉन फॉर्मल एजुकेशन प्रोवाइड करना है, करवाना है, यानी जो घर बैठे भी क्या कर सके, एजुकेशन प्राप्त कर सके। तो उसके लिए एक सेंटर बनाया जाए, नॉन फॉर्मल सेंटर्स बनाई जाए और उसके लिए audio visual aids, radio cassette players, ये सभी की व्यवस्था करवाया जाए। इसको हम लोग नॉन फॉर्मल एजुकेशन में भी हम लोग इसको डालते थे। ये सभी क्वालिटी को क्या करना था, इसमें इंप्रूव करना। अब इसमें बात करते हैं secondary education and Navodaya Vidyalaya. तो regarding secondary education, the National Policy of Education 1986 implied extensions of the school system in unserved area, consolidating existing facility and providing special arrangement for the gifted child and high achiever. The arrangement should acquire program to ensure access to secondary education being widened, cover unserved area. मतलब यहाँ पर बताया गया कि सेकेंडरी एजुकेशन वहां तक देनी है जहां तक हम लोग नहीं पहुंच पाते हैं। वैसे ग्राम जो काफी जंगल्स और पहाड़ी क्षेत्र से घिरे होते हैं, तो वहां पर नवोदय विद्यालय जैसे क्या स्कूल खोला जाए, है ना। और इसमें बात क्या, इसमें वन टू फाइव किलोमीटर कह सकते हैं वन प्राइमरी एजुकेशन को, फिर एक किलोमीटर, तीन किलोमीटर, पाँच किलोमीटर, सात किलोमीटर, इस तरह से क्या किया जाए, इसको ओपन किया जाए। डिस्टेंस जो भी है विद्यालय का वो होनी चाहिए। चैप्टर फोर में बात करते हैं वोकेशनलाइजेशन ऑफ एजुकेशन। इसमें जो होता है class one to five socially useful productive work या work experience creates integral part of the curriculum in many state. तो इसमें जो था बात, इसमें जैसे हम लोग का जो मिडिल स्टेज होता है इसमें साइकोमोटर स्किल्स पर बल देने की बात कही गई थी। दूसरी बात वर्क एक्सपीरियंस प्रोग्राम को स्टार्ट होनी चाहिए, सभी को डेवलप करना चाहिए, ठीक है। अब चैप्टर फाइव में बात करते हैं कि इसमें बोला गया था कि the national policy of education ninety, इसमें बोला गया था हायर एजुकेशन पर जोर देने की बात कही गई, जैसे कि graduate, post graduate, research work के लिए, है ना। इसमें यूजीसी के गाइडलाइन में बोला गया कि टेक्निकल इंस्टीट्यूट, टेक्निकल कॉलेज होनी चाहिए ज्यादा से ज्यादा, जिससे आउटकम जो हमारा होगा वो काफी अच्छा होगा। लाइक that कि मेडिकल, इंजीनियरिंग, एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी, इस टाइप का विश्वविद्यालय को क्या किया जाए, ज्यादा से ज्यादा खोली जाए। और ये सभी चीजें जो बात करते हैं नेसेसरी। दूसरी बात करते हैं open university of distance education की बात करते हैं कि इसमें बोला गया था कि जो आके कॉलेज में नहीं पढ़ सकते हैं, उन्हें टाइम का, पैसे की प्रॉब्लम की वजह से, डिस्टेंस की प्रॉब्लम की वजह से अगर नहीं पढ़ सकते तो उनके लिए ओपन यूनिवर्सिटी की डिस्टेंस एजुकेशन की बात किया जाए, ठीक है। तो सबसे पहले इसी में इंदिरा गांधी और नेशनल ओपन यूनिवर्सिटी आया था, ठीक है, इसी प्लान के अंदर। और बोला गया कि स्टेट गवर्नमेंट को ये इंश्योर होनी चाहिए कि ओपन यूनिवर्सिटी उनके राज्य में और खुले, ज़्यादा से ज़्यादा खुले, ताकि बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा उनको शिक्षा मिल सके, ठीक है। रूरल यूनिवर्सिटी एंड इंस्टीट्यूट की बात कर लेते हैं। जो इस, इसमें बात किया गया था रूरल यूनिवर्सिटी एंड इंस्टीट्यूशन में कि डेवलप रूरल एरिया में इसको डेवलप करनी है। बच्चे स्टडी के बाद कुछ उनको मतलब सीखने की, जैसे गांधी का, गांधी जी का जो बेसिक एजुकेशन था वर्धा 1937, तो उस आधार पर बच्चों को हस्तकला, हस्त मतलब शिल्प में उनको कढ़ाई बुनाई हाथ से करने वाली चीजों को, ताकि वो जीविका उपार्जन या फिर समाज से जुड़ सके, इस तरह से प्रोग्राम को लॉन्च किया जाए, इस तरह से प्रोग्राम को बच्चों को सिखाया जाए। अब चैप्टर 8 की बात करते हैं, टेक्निकल एंड मैनेजमेंट एजुकेशन। तो इसमें बोला गया कि आज का जो डिमांड है, रिक्वायरमेंट है, जो हम लोग ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में जी रहे हैं, तो इसमें बोला गया था कि जब ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में जीने की वजह से आज की डिमांड जो टेक्निकल होनी चाहिए, काफी एडवांस सोसाइटी होते जा रही है, तो ये सभी चीजों को लेकर इसमें बोला गया कि भाई इसमें टेक्निकल मैनेजमेंट की स्टार्ट कर, टेक्निकल एजुकेशन को स्टार्ट होना चाहिए, तो उस हिसाब से टेक्निकल कॉलेजेस होनी चाहिए, स्कूल्स होनी चाहिए, तो ये सभी की बात कही गई थी इसमें, ठीक है। नेक्स्ट आते हैं चैप्टर 9 में, मेकिंग द सिस्टम वर्क। इसमें बोला गया कि सिस्टम जो हमारा है उसको अच्छा बनाना है, उनके वर्क को अच्छी बनानी है, जैसे टीचर्स की गुणवत्ता को सुधारना है, स्कूल और टीचर के बीच के जो इंट्रैक्शंस होते हैं उनको सुधारना है, स्कूल की इन्वायरमेंट को सुधारना है, है ना, टीचर की फैसिलिटी को सुधारना है, ये सभी चीजों को बात कही गई थी इसमें। डी लिंकिंग डिग्री की बात करते हैं, मैन पावर प्लानिंग की बात करते हैं, तो इसमें ऐसे चीज बोला गया था कि डिग्री वैसे बच्चों पर ध्यान, डिग्री प्रोवाइड करने जो जॉब के लिए एलिजिबल हो, है ना, वैसे डिग्रियों पर ध्यान देने की जरूरत बताई गई, oriented degree, job oriented degree provide किया जाए, है ना। रिसर्च एंड डेवलपमेंट की बात करते हैं तो इसमें रिसर्च पेपर पर बल दिया गया कि बच किसी भी सेक्टर में रिसर्च होनी चाहिए ताकि अच्छे से अच्छे क्वालिटी एजुकेशन में सुधारा जा सके। चैप्टर 12 में वुमेन एजुकेशन की बात कही गई है ना कि वुमेन जो होती है हमारे child, girl child, increasing participation of all area, all stages like vocational, science, technical, commerce education, तो उनको वुमेन्स या गर्ल्स को ज़्यादा से ज़्यादा चांस देनी चाहिए, उन्हें छूट देनी चाहिए, है ना। टेक्स्ट बुक करी टेक्स्ट बुक प्रोवाइड करनी चाहिए, उन्हें बहुत सारे छूट रिबेट देना चाहिए फी वगैरह में, है ना, ड्रेस मुहैया करी कराया जाना चाहिए, बुक्स प्रोवाइड कर, किया जाना चाहिए, है ना, जिससे उनकी नामांकन जो हो बढ़े, ठीक है। एजुकेशन ऑफ शेड्यूल कास्ट के लिए बात कही गई थी, ट्राइब बैकवर्ड कास्ट के लिए बात कही गई थी, ठीक है। ये सभी चीज़ें आई हैड ऑलरेडी डिस्कस, ठीक है। नेक्स्ट में हम लोग देख लेते हैं इसमें थोड़ा एस सी एस टी और ओ बी सी इस तरह से माइनॉरिटी वाले ज़्यादा से ज़्यादा एडमिशन नहीं ले पाते थे, जिसके वजह से इन्हें ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ाने के लिए, ज़्यादा से ज़्यादा रिटेंशन इनरोलमेंट करने के लिए इन्हें बहुत सारे छूट दिए गए, ठीक है। बहुत सारे टेन परसेंट इनरोलमेंट करने के लिए, है ना, सेवन परसेंट, तो इन्हें six to eleven ensuring their retention schooling leading, तो ये सभी चीज़ें प्रोग्राम मतलब इन्हें दिया गया, हॉस्टल की फैसिलिटी दिया गया, आश्रम की फैसिलिटी फैसिलिटी दिया गया, ठीक है, है ना, स्कॉलरशिप की फैसिलिटी दी गई ताकि बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा अपने अपने बलबूते पर उन्हें वो क्या कर सके, रोजगार आ, मतलब अपने विदेश में पढ़ाई कर सके, अपने देश में स्कॉलरशिप लेके वैसे टैलेंटेड स्टूडेंट पढ़ सके, ठीक है। दूसरी बात, रोजगार योजना जो था, जवाहर रोजगार योजना को इसमें इन्वॉल्व किया गया ताकि बच्चे उससे अपनी अपनी काबिलियत को क्या कर सके, उसमें निखार सके, है ना। माइनॉरिटी एजुकेशन आर्टिकल 29 और आर्टिकल 30 में कंस्टिट्यूट गारंटी देती है right of minority to conserve the language, script and culture. तो उनकी जो राइट्स होती है उनको हनन नहीं होना चाहिए, उन्हें ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट देनी चाहिए, उनके बच्चे जो पढ़ते नहीं उनके लिए स्कूल्स में जगह होनी चाहिए, उन्हें छूट देना है ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा पढ़ सके, शिक्षा ग्रहण कर सके। अब चैप्टर 15 में बात करते हैं एजुकेशन ऑफ द हैंडीकैप्ड। जितने भी हैंडीकैप्ड थे आ, उनके लिए स्पेशल स्कूल की व्यवस्था की उस इस, स्कूल डिस्ट्रिक्ट लेवल पर होनी चाहिए, डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर पर। यानी कहने का मतलब ये हुआ कि बहुत सारे चीज़ें छूट दी गई ताकि वो ज़्यादा से ज़्यादा उनके स्पेशल, उनको लिए स्पेशल ट्रेन टीचर की होना बहुत ज़रूरी है, है ना। टीचर ट्रेनिंग प्रोग्राम इसीलिए स्टार्ट किया गया था। उनके लिए voluntary effort of education disabled encourage every possible manner, ये सभी चीज़ें इसमें बताई गई थी। एडल्ट एजुकेशन में क्या होता है, इसमें 15 से 35 तक बात कही गई है कि भाई बहुत सारे ऐसे होते हैं कि किसी कारणवश अपना एजुकेशन पूरा नहीं कर सकते हैं, पैसे की या परिवार की परेशानी की वजह से नहीं एजुकेशन, तो लेकिन बाद में उनको पढ़ने का मन किया तो उस उस ड्यूरेशन में क्या कर सकते, कभी भी किसी एज में 15 से 35 के एज में वो एजुकेशन ले सकते हैं, ऐसा इसमें बोला गया था adult education. Content process school education, बहुत सारे फैसिलिटी की बात कही, कंटेंट प्रोवाइड करने की बात कही गई थी, ठीक है, चाहे किसी भी बेस पर हो, ऐसा किसी में डिस्क्रिमिनेट नहीं करनी है, है ना, बातों को।
इवेल्युएशन प्रोसेस और एग्जामिनेशन रिफॉर्म की बात कही गई तो इसमें बोला गया कि पब्लिक एग्जामिनेशन जो होना चाहिए होगा continue to be held only at the level of class 10 और twelfth. Okay, schools board in certain states have set up number of sub centers and decentralize uh, the conduct of examination. Adaptations of similar measures other states will be pursued. तो एग्जामिनेशन की बात कही गई, एग्जामिनेशन काफ़ी टाइट नहीं होनी चाहिए। एग्जामिनेशन ग्रेड की बात कही गई थी, इसमें असेसमेंट की बात कही गई थी, ओवर परफॉर्मेंस की बात कही, बेसिस कंप्लीट ग्रेड पॉइंट की बात कही गई थी। तो ये सभी चीज़ें इसमें इसलिए ग्रेड पॉइंट डाला गया था किसी भी बच्चों को फेल ना किया जाए, ग्रेड देकर उन्हें पास कर दिया जाए, अगले क्लास में प्रमोट कर दिया जाए, ताकि उससे क्या हो कि बच्चे में ज़्यादा से ज़्यादा पॉजिटिव पॉजिटिव थिंकिंग जा सके और ज़्यादा से ज़्यादा वो एजुकेशन पा सके। यूथ एंड स्पोर्ट्स की बात कही गई, खेलने पर ध्यान, गेम्स की बात कही गई है ना, इसमें ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को स्पोर्ट्स की इंक्लूड किया जाए, करिकुलम को करिकुलम की बात कही गई, लैंग्वेज डेवलपमेंट की बात कही गई, या थ्री लैंग्वेज फार्मूला की बात कही गई है ना, लिंग्विस्टिक कॉम्पिटेंसीज की बात कही गई थी कि इसमें थ्री लैंग्वेज जो सबने लगभग मुदालियर ने भी, कोठारी ने भी, है ना, तो मदर टंग काफ़ी ज़रूरी है। उसके बाद हिंदी और एक फॉरेन लैंग्वेज जो इंग्लिश जो होती है जिससे कम्युनिकेट कर सके, मतलब तीनों लैंग्वेज होने के बाद हमारी डेवलपमेंट हो सकती है ज़्यादा से ज़्यादा। कल्चरल डेवलपमेंट की बात कही गई कि हमारे इंडिया तो है ना कल्चर का देश कहा जाता है, अलग अलग कल्चरल यहाँ पाया जाता है, अलग अलग धर्म के लोग रहते हैं, तो सबको क्या है एक स्टूडेंट में ऐसी थिंकिंग, ऐसे भावना उनको अंदर जगाना है कि वो शिक्षा ग्रहण करते समय कल्चरल डेवलपमेंट भी हो सके। मीडिया एंड एजुकेशनल टेक्नोलॉजी की बात कही गई है ना, तो इसमें मॉडर्न एजुकेशनल जो है technology should be reached out the most distant area, deprive sections of the beneficiary simultaneously with the area of comparative allowance. ऐसे भी बात टीचर्स एंड their training की बात कही गई थी, यानी बच्चे शिक्षक ट्रेंड होनी चाहिए ताकि उनको आइडिया हो सके कैसे बच्चों को गाइड करना है। तो इसके लिए बहुत सारे प्रोग्राम को लॉन्च किया, जिसमें से एक था DIET, district institute of education and training, इसको इस्टेब्लिश किया गया था capability to organise pre service and in service courses elementary school teachers के लिए था ये, कि उन्हें ट्रेंड करना है जो सर्विस में हैं उनके लिए, और जो नहीं जा रहे हैं, नए नई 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 जो जा रहे हैं उनके लिए ट्रेंड होना बहुत ज़रूरी है। सेकेंडरी टीचर ट्रेनिंग कॉलेज है ना, उसको अपग्रेड करनी थी, ऐसे भी चीज़ें बात कही। That teacher council teacher education should be provided necessary resources, capability to accredit institution teacher education and it provide guidance regarding. अब बात करते हैं चैप्टर मैन फोर्टीन मैनेजमेंट एजुकेशन की। ओके, इसमें मैन पावर की बात कही गई थी, ठीक है। तो इस सभी चीज़ों को देखते हुए इस फुल्ली टेक्नोलॉजी को प्रेफर किया था, कंप्यूटर बेस्ड एजुकेशन होनी चाहिए। दूसरी चीज़ इसमें टीचर ट्रेनिंग होनी चाहिए, डिस्टेंस एजुकेशन की बात कही गई, एडल्ट लिटरेसी की बात कही गई, वुमेन्स पर, माइनॉरिटी पर, S C S T caste पर ज़्यादा जोर दिया गया। तो ये सभी चीज़ों को मिलाते हुए काफ़ी सक्सेसफुल रहा, ठीक है। तो आई होप video अच्छी लगी होगी। अगर फिर भी किसी को किसी प्रकार से डाउट है तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कमेंट करके आप बोल सकते हैं। Thank you for watching.